मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha। Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है रविवार यानी कि 25 जुलाई 2021 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2078 श्रावण माह कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि, जो कि सुबह के छह बजकर नौ मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद फिर द्वितीय तिथि आरंभ हो जाएगा। नक्षत्र आज रहने वाला श्रवण। श्रवण नक्षत्र दिन के बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। तदुपरांत फिर घनिष्ठा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन आज से सावन आरंभ हो रहा है। मित्रों, अगर आपको Aaj Ka Panchang और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप Aaj Ka Panchang विस्तार पूर्वक जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग शुभ रहेगा और राशि के अनुसार कौन सा लकी नंबर आपके लिए आज रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि संपूर्ण राशिफल का आपको लाभ मिल पाए। वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों, आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डालते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की जो स्थिति होती है उस पे पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज राहु वृष राशि में, बुध मिथुन राशि में, सूर्य कर्क राशि में, शुक्र मंगल के साथ सिंह राशि में, केतु वृश्चिक राशि में, चंद्रमा शनि के साथ मकर राशि में, गुरु कुंभ राशि में विराजित है। मकर राशि में चंद्रमा आज रात्रि के बारह बजकर अड़तीस मिनट तक रहेंगे। उसके बाद चंद्रमा का कुंभ राशि में प्रवेश हो जाएगा। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिलाद हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करते हैं पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके घर तथा कार्यस्थल में बेहतर वातावरण रहने से आपको काफी प्रसन्नता होगी। मित्रों या परिवार के सदस्यों के साथ मौज मस्ती भरी यात्रा आपको आज सुकून दे सकती है। आपके किसी प्रिय व्यक्ति के साथ आपके कुछ मतभेद उभर कर सामने आ सकते हैं, तो यहाँ आपको सावधानी बरतनी चाहिए। साथ ही लोग आपको आज समझ नहीं पाएंगे। अगर आप किसी बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके जो सहयोगी हैं वो भी आपसे नाराज आज हो सकते हैं। नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। उच्च पदाधिकारी आपके कार्य की सराहना भी कर सकते हैं। सरकारी कार्यों में आज आपको सफलता मिलेगी।
अपनों से मनमुटाव होने की संभावना भी बन रही है, तो आपको चाहिए कि उनसे अच्छे संबंध बना के रखें। व्यापार और धन की बात करें तो आज रोजगार प्राप्ति के प्रयास आपके सफल रहने वाले हैं। नौकरी करने वाले लोगों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। व्यापारी वर्ग आज थोड़ा संभल कर रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें, चंद्रमा के चौथे भाव में होने के कारण आज आपका मन अपेक्षाकृत ज्यादा चंचल रहेगा। पढ़ाई से आपका मन भटक सकता है, तो अपने पढ़ाई में ध्यान लगावें। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है, फिर भी आपको मौसमी बीमारियों से सचेत रहना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन आपके प्रेम संबंधों में थोड़ी खटास उत्पन्न हो सकती है। जीवन साथी के साथ कुछ मतभेद उभर कर आज सामने आ सकते हैं, तो मतभेदों से आपको बचना चाहिए। आपको अपने प्रेम संबंधों के प्रति आज सचेत रहना चाहिए। हो सकता है आपका जीवन साथी आज आपके लिए पर्याप्त समय ना निकाल पाए, तो उन्हें समझने का प्रयास करें। आज के जौ या जौ से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग, लकी नंबर आज का पाँच रहेगा। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको अपने जिम्मेदारियों को समझने की आवश्यकता है। अपनी जिम्मेदारी का निर्वाह अच्छे ढंग से करने का प्रयास करें। आज आपका मन प्रसन्न रहेगा, लेकिन आलस्य की अधिकता से कार्यों में थोड़ा विलंब भी हो सकता है। लेकिन इसके बावजूद भी आज के दिन आपके लिए बहुत ही सक्रिय और लोगों से मेलजोल भरा रहेगा। आज अपने उत्साह में कमी बिल्कुल भी ना आने दें। उत्साह में कमी के कारण आज आपके कार्य भी प्रभावित हो सकते हैं। इसका प्रभाव व्यावसायिक क्षेत्र में देखने को मिल सकता है। ज़्यादा लाभ के लिए आपको अपने कार्य प्रणाली में सुधार करने की आवश्यकता है। कुछ राजकीय सहयोग मिलने की संभावना भी बन रही है। संतान के साथ मतभेद हो सकते हैं। आज कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर ही लें। किसी आध्यात्मिक गुरु या ज्ञानी पुरुष की सलाह से ही लें। व्यापार और धन की बात करें तो आज अगर कोई नई व्यापारिक योजना बनाएंगे तो आने वाले समय में उसका लाभ भी आपको मिलेगा। आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आज शांत रहेंगे। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आप थकान और आलस्य का अनुभव करेंगे। व्यस्त दिनचर्या होने के बावजूद आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो विवाहित जातकों को गृहस्थ सुख मिलेगा। आज आपको अपने जीवन साथी से प्रेम और सम्मान की प्राप्ति भी होगी। आज के दिन दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग, लकी नंबर आज का एक रहने वाला है।
बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके उदार स्वभाव का गलत फायदा उठाया जा सकता है, तो सचेत रहें। आज आप काफी व्यग्र और चिंतित भी रहेंगे। आज आपके खर्च बढ़ सकते हैं, तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें। मीठी वाणी बोलें, वाणी पर अपने संयम रखें, वरना आपका आज किसी से लड़ाई झगड़ा भी हो सकता है। आपके सहकर्मी और अधीनस्थ कर्मचारियों की सलाह आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है। व्यापार और धन की बात करें तो आज अगर कहीं निवेश करते हैं तो उसके बारे में पहले से गहराई से जानने की कोशिश करें। कोई भी कदम उठाने से पहले विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें, तभी कहीं निवेश करें। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। आज के दिन सोशल मीडिया में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहने की जरूरत है। कफ और पेट संबंधी बीमारियां आपको आज परेशान कर सकती है। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से आज सामंजस्य आपका बना रहेगा। आज के दिन अगर साबुत अनाज अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग, लकी नंबर नौ रहेगा। बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। आज आपका समय मनोरंजन में बीतेगा। स्वादिष्ट भोजन प्राप्त हो सकता है आपको। दोस्तों और परिजनों के साथ कहीं घूमने या समय बिताने का मौका आपको मिल सकता है। आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच सबका ध्यान का केंद्र आज बने रहेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो आज के दिन आपके लिए कारोबार के विस्तार के लिए और धन संग्रह करने के योग बन रहे हैं। किन्हीं किन्हीं जातकों के लिए प्रबल धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। आपके व्यापार में वृद्धि होगी। कार्य क्षेत्र में आपके कामकाज की आज सराहना हो सकती है। जीवन साथी से भी सहयोग प्राप्त होगा। जल्दबाजी में फैसले ना करें, इससे जीवन में आपको आगे पछताना पड़ सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। फोन और सोशल मीडिया में अपना समय बर्बाद ना करें, मेहनत करें, सफलता जरूर मिलेगी आपको। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी आपको आज ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज का दिन प्रेम प्रसंगों के लिए अनुकूल रहेगा। आज आप अपने जीवन साथी को यह जरूर बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं। इससे आपके प्रेम संबंध सुदृढ़ होंगे।
आज के ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर आज का पाँच रहेगा। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज बेकार के सोच में आपका समय और ऊर्जा बर्बाद हो सकता है, तो उसका ध्यान रखें। बल्कि अगर सही दिशा में समय लगाएंगे तो उसका फायदा भी आपको मिलेगा। भागीदारी वाले व्यवसायों में निवेश करने से बचें। आज किसी प्रकार का जोखिम न लें, जोखिम लेने से आपको बचना चाहिए। आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन है। कुछ जातकों के लिए आज की गई यात्रा और निवेश सफल रहेंगे। आपके द्वारा किए गए कार्य से आपको यश और कीर्ति की प्राप्ति भी होगी। परिवार में सौहार्दपूर्ण वातावरण बना रहेगा। नौकरी और धंधे की जगह सहयोगियों का सहयोग भी प्राप्त होगा। आज लोग आपकी वह प्रशंसा करते हुए दिखेंगे जिसे आप लंबे समय से सुनना चाह रहे थे। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपका ना चाहते हुए भी फालतू का खर्च बढ़ेगा, तो अपने बढ़ते हुए खर्च पर नियंत्रण जरूर रखें, ये आपके व्यापार को प्रभावित कर सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन चंचल रह सकता है। आज आपका मन पढ़ाई में कम लगेगा, तो आपको अपने पढ़ाई में ही मन लगाना चाहिए। स्वास्थ्य की बात करें तो मामूली चोट और वाद विवाद से हानि हो सकती है। आज आपके स्वास्थ्य में भी थोड़े उतार चढ़ाव आ सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें प्रेम संबंधों में थोड़े उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी से हल्की नोकझोंक की संभावना भी बन रही है, लेकिन बाद में सब कुछ सामान्य भी हो जाएगा। आज के अगर दूध या दूध से बनी हुई चीजें खाते हैं तो आपके लिए आज का दिन शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर, लकी नंबर आज का रहेगा छह। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी काम की अधिकता रहेगी। आप ज्यादा झूठ बोलने से आज बचें, इससे आपको आज नुकसान हो सकता है। आज के दिन किया गया निवेश आपके लिए शुभ रहेगा, फिर भी निवेश सोच समझ कर ही करें। आज आपके स्वभाव में भावुकता और कामुकता की अधिकता रहेगी। आज आपके मन में किसी प्रकार का भय बना रहेगा। मानसिक संतुलन बना के रखें। काम और घर वालों का दबाव आज आपको थोड़ा गुस्सैल बना सकता है। आज के दिन यात्रा, मनोरंजन और लोगों से मिलना जुलना आपका होता रहेगा। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में निवेश करने के योग बन रहे हैं। अगर अच्छी योजना बनाएंगे तो आज आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आपके सामने निर्बल साबित हो सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। विद्यार्थी अध्ययन में अच्छा प्रदर्शन कर सकेंगे, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी आज बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको पेट से संबंधित दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। आज आपके माता का स्वास्थ्य भी बिगड़ सकता है, तो अपने माता के स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आपको जरूरत है। प्रेम संबंध की बात करें तो जीवन साथी से अच्छे संबंध बनाने की कोशिश करें, उनके साथ आने वाले दिनों की योजनाएं भी शेयर करें, इससे आपके संबंध अच्छे बने रहेंगे। आज के अगर अदरक अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग भगवा रंग, लकी नंबर आज का रहेगा बारह। बात करेंगे अब तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा, लेकिन आज आप थोड़े भावुक भी हो सकते हैं। किसी की बातें आपको ठेस पहुंचा सकती है, तो ज़्यादा भावनाओं में ना बहें, वरना आपके स्वाभिमान को भी इससे ठेस पहुंच सकता है। कुछ जातकों के पैसे दूसरों पे खर्च हो सकते हैं, जिससे घरेलू जीवन में कुछ तनाव का सामना करना पड़ सकता है आपको। आपके जो भी प्रियजन हैं वे आपके भरोसे और वादे की जरूरत को महसूस करेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार धन की दृष्टि से जो तक नौकरी कर रहे हैं उन्हें आज ऑफिस में अच्छा माहौल मिलेगा, कामकाज के स्तर में भी सुधार होगा। व्यापार से संबंधित आपको कहीं यात्रा पे जाना पड़ सकता है और ये आपके लिए लाभदायक भी सिद्ध होगा, तो यात्रा के मौके को हाथ से ना जाने दें, इस मौके का फायदा जरूर उठावें। आपके व्यापार के लिए आज अच्छे संयोग बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहेगा, मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो भोजन और नींद में अनियमितता रहेगी, जिससे आपका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है। अगर इससे बचकर रहेंगे तो आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आपका प्यार, आपका जीवन साथी आपको कोई खूबसूरत सा उपहार दे सकता है। आज के दिन दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग, लकी नंबर आज का एक रहेगा। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपकी चिंताएं कुछ कम होंगी, आपकी कल्पना शक्ति और सृजन शक्ति उभर कर सामने आएंगी। ऐसे में जो जातक साहित्य, लेखन और कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनको आज सफलता की प्राप्ति हो सकती है। आज कहीं आप यात्रा पे जा सकते हैं। अगर कोई पारिवारिक उलझन है तो उसे सुलझाने का यह एक अच्छा समय है। आज के दिन आप अपने पारिवारिक रिश्ते नाते के उलझनों को सुलझाने में कामयाब रहेंगे, लेकिन कुछ भी बोलने से पहले सोच समझ कर बोलें। किसी प्रेमी जोड़ों को मिलवाने में आप मदद आज कर सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो वित्तीय मामलों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। आज के किए गए निवेश आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं, लेकिन निवेश सोच समझ कर ही करें। आपको अपने भागीदारों यानी कि पार्टनर्स के विरोध का सामना करना पड़ सकता है।
विद्यार्थी की बात करें तो साहित्य, लेखन और कला के क्षेत्र से जुड़े हुए विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। सफलता मिलने की संभावना भी बन रही है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आज आपको अपने संतान के स्वास्थ्य की चिंता रह सकती है, तो अपने संतान के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथी के जीवन में आपकी कितनी जरूरत है। आज के दिन नींबू अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग, लकी नंबर आज का पाँच रहेगा। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आप अगर अपना दिन खुशनुमा बनाना चाहते हैं तो आपको मानसिक तनाव और झंझटों से बचकर रहना होगा। कुछ दिनों से आपका व्यक्तिगत जीवन ही आपके ध्यान का केंद्र रहा है, लेकिन आज आप सामाजिक कार्यों पर भी ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं और जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करने की कोशिश भी कर सकते हैं। जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ आज आपके बिगड़े हुए सारे काम बन जाएंगे। आर्थिक योजनाओं के कारण आपकी कई परेशानियां कम होंगी। परिवार में शांति और आनंद का माहौल बना रहेगा। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी या व्यवसाय जो भी आप काम करते हैं उसमें आपके सहयोगियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा, जिससे कार्यस्थल पर माहौल अच्छा बना रहेगा। आज कई स्रोतों से धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों को आज कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है। जो तक आज मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ति होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है, फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, मौसमी बीमारियों से बच के रहें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्से का सामना करना पड़ सकता है। विवाह योग्य जातकों के लिए आज का दिन उपयुक्त रहने वाला है। आज के दिन अगर दूध या दूध से बनी हुई चीजें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सभी प्रकार के चमकीले रंग, लकी नंबर आज का चार रहेगा। बात करेंगे अब मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपको कहीं से शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों और प्रियजनों के साथ आपका दिन काफी अच्छा बीतेगा। किसी से कुछ उपहार की प्राप्ति भी हो सकती है, लेकिन आपको आज सचेत रहना चाहिए। आज न सिर्फ अजनबियों से बल्कि दोस्तों से भी सावधान रहने की आपको जरूरत है। बाहर घूमने की योजना बन सकती है तथा स्वादिष्ट भोजन करने का अवसर भी प्राप्त होगा। आज के दिन आपके लिए कई तरह से फायदेमंद साबित हो सकते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कई चीजें आपके पक्ष में जाएंगी और आपको हर काम में सफलता मिलने की संभावना बन रही है। व्यापार और धन की बात करें तो जो तक नौकरी करते हैं वे अपना कार्य अच्छे तरीके से ही करें, क्योंकि आज आपके बॉस की नज़र आप पर ही है, इसीलिए उनके निगाहों में अच्छे बने रहने के लिए अपना काम अच्छे तरीके से ही करें।
वैसे भी अपने काम को ईमानदारी पूर्वक ही करना चाहिए। जो तक व्यापार करते हैं या जिन्हें निवेश करना है, वे आज अच्छे से सोच समझ कर ही निवेश करें, तभी आपको आर्थिक लाभ हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन आपके जीवन साथी को भावनात्मक तौर पर ब्लैकमेल करने से आपको बचना चाहिए, इससे आपके रिश्ते खराब हो सकते हैं। आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई अजनबी आज नोकझोंक का कारण बन सकता है, तो इसका ध्यान रखें। आज के दिन अगर ब्राउन राइस अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर, लकी नंबर आज का एक रहेगा। बात करेंगे अब कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप कोर्ट कचहरी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। मन में किसी प्रकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है। वाणी और व्यवहार में संयम रखना आवश्यक है। आज आप किसी बात को लेकर भावुक हो सकते हैं। आज के इन खर्चों पर अपने नियंत्रण रखें। आज आपके खर्च बढ़ सकते हैं। कुछ जातकों को लंबा सफर तय करना पड़ सकता है, जो काफी भागदौड़ भरा भी रहेगा, लेकिन साथ ही आपके लिए यह यात्रा फायदेमंद भी साबित हो सकती है। व्यापार और धन की बात करें, नौकरी और व्यापार से जुड़े जातक अपने ऑफिस या व्यापार से संबंधित लोगों से मिलजुल कर रहे हैं, समझ धैर्य से काम लें। साथ ही कार्यस्थल पर सावधानी बरतें। आज के जल्दबाजी में निवेश ना करें। अगर आपको कहीं निवेश करना है तो सोच समझ कर ही करें। अनुभवी लोगों की सलाह से ही करें, वरना आपको नुकसान हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। आज के दिन सोशल मीडिया में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन आपके स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव आ सकता है। स्वास्थ्य थोड़ा खराब रह सकता है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज का दिन आपके वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य आपका बना रहेगा। आज के दिन बादाम खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फल सही रंग, लकी नंबर आज का नौ रहेगा। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आपको मान सम्मान मिलेगा, साथ ही आपको यश, कीर्ति और लाभ की प्राप्ति भी होगी। बुजुर्गों और मित्रों के साथ आपका दिन आनंद में बीतेगा। साथ ही पत्नी और बच्चों के साथ भी आपका समय अच्छा बीतेगा। किसी प्रिय व्यक्ति से मुलाकात होने की संभावना बन रही है। कार्यस्थल पर परिश्रम के अनुरूप लाभ की प्राप्ति भी होगी आपको। कीमती वस्तुओं को संभाल कर रखें, क्योंकि आज उनके खोने का भय बना रहेगा आपको। आज आपके लिए नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन है।
व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार धन की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज रोजगार के लिए किया गया प्रयास आपका सफल रहेगा। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता मिलेगी आपको। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है। बुजुर्ग जातकों को पुरानी बीमारियों से कष्ट हो सकता है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज पति पत्नी के बीच प्रेम संबंध अच्छा बना रहेगा। संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं, यह आपके प्रेम संबंध के लिए अच्छा रहेगा। आज के अंकुरित अनाज खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग, लकी नंबर आज का आठ रहेगा। तो तो ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के तीन बजकर बावन मिनट से लेकर पाँच बजकर चौंतीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है शाम के पाँच बजकर चौंतीस मिनट से लेकर सात बजकर सोलह मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, आपको असफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में रहने वाला है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का पान रहने वाला है। पान खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। तो तो ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।